नमस्कार प्यारे मित्रों, NCRT Study धमा का चैनल पर आपको सागत है, आज हम पढ़ने वाले Math और Math में Class 9 का चेप्टर पढ़ने वाले हैं, आप इस वीडियो पर बने रहे होगी, आज आप देखने वाले हैं बहुत ही amazing trick जिससे आप सारे ही numbers, प्रकतिक संख्या क्या है, पूर् क्या है, परिमे क्या है, परिमे को क्यों से क्यों दर्शाते हैं, पूर्णां को जेट से क्यों दर्शाते हैं, इन सबी कारणों को आज हम explain करने वाले हैं, बने रहे हैं हमारे साथ, और आज हम start करते हैं अपना topic, देखिए हमें क्या दिख रिए सामने की और, एक संख्या र कि रेखा दिख रही हैं मुल काम क्या होता है hazarnies संख्यान को दर्षा देंत इए इस पर मैंने क्या क्या कि प्लस की और चलन न्बर चलना है तो मैंने बना दिया यहां पर इसका एक बेग, कहां बनाते हैं, यहां बनाते हैं इसका एक बेग, मैंने यहां बना दिया इसका एक यह रहा भई बेग, अब यह क्या किया, इसने इधर चलना चालू किया, तो क्या किया सबसे पहले इसने, सबसे पहले इसको दिखा, एक इसक दो को फिर इनको उठाया एसे आगे चलता जाएगा क्या किया इसने सबसे पहले एक को उठाया बेग में डाल दिया फिर दो को उठाया बेग में डाल दिया फिर इनको उठाया बेग में डाल दिया एसे आगे नंबर आते गया और उनको उठाते गया और बेग में डालता गय यह सारे नंबर प्राकट सेंखियायान नाम से जानेगे प्राक्रति यां original Mendu विए किस नाम से जानेगे प्राक्रतिक सेंखियाइं एक और नाम क्या हो गया इनका प्राकर्तिक संख्या है अब इनको इंग्लिस में क्या बोलेंगे यह जानना जरूरी है इनको इंग्लिस में बोलेंगे प्राकर्तिक को क्या बोलते नेचुरल इनको इंग्लिस में बोलेंगे नेचुरल नंबर्स क्या बोलेंगे इनको इंग्ल तो इस सं व्पेक के सट साइड में ने बना दिया एकdon रहेंग के सिमबोल मत रखेंगे इन संख्या हंगें के सिमपोल को प्राकश संख्या का मत इहां का सिमपोल ए प्राकश संख्या होगी जो सारहे नंबर्स जो हमारे मुँ और कींपिंद को ओलते ही तो यह लगातार बोलते चाते हैं तो प्राकरतिक रूप से जो हमारे अंदर खुच से निकला जब गिंती बोलने पर खुच से क्या निकला एक से श्टार्ट हुई गिंती तो यह सारे क्या है प्राकरतिक रूप से नंबर हुए कैसे नंबर से सारे प्राकरतिक नंबर है अब क्य किया अब भई बेटा फिर से इधर घुम के आजा कहां पहुच गया था इधर इन्फाइनेट तक पहुच गया था इन्फाइनेट तक पहुच गया था इन्फाइनेट से क्या किया फिर से घुम के जहां से शुरू किया वही पहुच जा क्या हुआ जहां से शुरू किया वही इस बेक को यह बना डाला इस बेक को इस बेक में ओल्रेडी नंबर कौन से थे नेचिरल नंबर सारे थे या तो मैं इनको नेचिरल नंबर लिख दू या फिर इन नंबर को फिर से लिख दू तो इसा करते हैं इनको नेचिरल नंबर ही लिख देते हैं इसमें ओल्रेडी क्या थे बेक के अंदर सारे ही natural number present थे natural number किस से denote करेंगे capital N पर तो इसने क्या किया zero को भी उठा के इस बेक के अंदर डाल दिया तो क्या हुआ natural numbers के अंदर क्या add हुआ zero add हुआ यानि natural number के अंदर हमने क्या क्या zero को जोड दिया तो हमें संख्या कौन सी मिल गई क्या पूर्ण संख्या मिल गई अब पूर्ण संख्या हो को इंगलीस में क्या बोलेंगे whole numbers क्या बोलेंगे whole numbers क्या बोलेंगे इसका symbol हो गया क्या हो गया फेशनख्या का symbol क्या हो गया आप नेच्स बात करते हैं करेंगे हम इसको आगे क्या number दीख रहे हैं इदर ही आगे की और सारे ही नेगेटिव नमर्स दिख रहे हैंना अब इन नेगेटिव नमर्स को क्या करेंगे इस बेग में फिर से डाल देंगे अपने पास ओल रेडी कैसे नमर्स थे नेचूरल नमर्स paard traं़े थे उसमें अपने क्या किया नीचे लेक जो देन्श धे इसको सारे इंफाइन तक के सारे नेगेटिव नमबर भी उठा के इसी में डाल दिए कभी इनको क्या बोलेंगे हम सारे ही नेगेटिव नमबर और जीरो और नेचुरल नमबर यह मिला के क्या बनेंगे पूर्णांक क्या बनेंगे पूर्णांक यहां लिख दिया मैंने पूर्णांक आप जो यह पूर्णांक है इसमें क्या-क्या नंबर्स आए फर्स्ट नेगेटिव नंबर्स सेकेंड जीरो भी आया और थर्ड पॉजिटिव नंबर भी आया क्या क्या आया फर्स्ट नेगेटिव नंबर सेकेंड जीरो और थर्ड तारे ही पोजिटिव नंबर साई तो अब क्या करेंगे इसमें सबसे पहले तो इसको इंग्लिस में क्या बोलते हैं वही लिख देते हैं उसके बाद बाकी की चर्चा करेंगे इंग्लिस में क्या बोलते से इसको integer बोलते हैं क्या इन्टीजर इंटीजर इन्टीजर गोलते हैं आबंटीजर में फ़र्स्ट और यार हा है क्या यारा है फ़र्सट वर्ड पितल आई क्यक्या इसको कि से दीनौट करेंगे केपिटल आई से अगर रुखो इसको जेट से भी व्यक्त करते हैं एसा क्यों जेट से क्यों व्यक्त करते हैं इसको भई हमने बहुत बार पढ़ा है ना क्या होते हैं उनांग सारे ही जेट से दिनोड करते हैं इसको अब एसा क्यों इसका भी एक रीजन है एक युनानी बासा जसमे और एली एक्स्प्लेंट करते तहां ना यूनानी बासा में इनको गीनते हैं हम नंबर को जो काउंटिंग होती है उसको बोलते हैं जैल हीन में जहल वर्ड होता है क्या होता है जहल याहां जहल हीन इसका मतलब होता है counting जानी जिनन करेंगा एक finishes counting से ही यह जलहेंच से बनता हे जहलवर्द पलंटू जहहलवर्द क्या बनता है यहलीर बनता है इसका मतल होता है संख्या क्या होता है Sum shelf जो तुम जैड इससे क्या बना पुण्णांका जैड बना यानि इसका किस-किस से डीनोर ॥ करेंगे एक तो I से हुर एक और Z से वोयramento करेंगे ठीक है अब एक और बात है पूर्ण को होते हैं Three大丈夫 कितने प्जार होते हैं three ड्रक जोते हैं किस-किस प्रक की होते हैं यहां लिख दे आगे कितने प्जार है funding क्या सुझाज फैसें फैस्ट क्या अता है याता है पूरांग क्या इस पमछी तो dad अतलब जीरो जो है एक एसा है ना तो माइनस का नमबर होता है नहीं प्लस का नमबर होता है इसलिए उदासिन पूरांग के अंदर क्या हो जाएगा जीरो इसको क्या बोलते है जीरोत पूरांग जो इंग्लिस में इसको बोलते है जीरोत इंटिजर ठीक है अब नेक्स्ट बा अब बात आति है आगे चलके इसने क्या किया था सारे ही नंबर उठा दिये लेकिन अब ध्यान से देखो तो इन बन्बर के बीच में जो यह नंबर से आपके पास इनके बीच में कुछ counties और मिस रहे गए है कुछ numbers म नंबरों रहे dwarf यहां देखो तो 1 by 4 है यहां 1 by 2 है 3 by 4 है एसे ही number इधर भी मिश हो गए 1 by 4 माइनस का 1 by 2 माइनस का 3 by 4 माइनस का यह सारे number क्या हो गए इनको भी दो उठाना पड़ेगा फिर से इन सब को भी उठाना है जो सारे number कैसे है 1 by 4, 1 by 2, 3 by 4 इन सब को भी उठा दें तो चलिए यह रहा अपना बेग यह रहा अपना बेग अब इस बेग के अंदर क्या करना है अपन को नमबर उठा के डालने सबसे पहली बात अब अब इसके बाद जीरो को जीरो और प्राकर्तिक संख्याओं को मिला कि हमने पूर्ण संख्याओं भी जोड ली अब पूर्ण संख्याओं में क्या किया पूर्ण संख्याओं यानि होल नमबर प्लस नेगेटिव नमबर कैसे नेगेटिव नमबर मिला कि हमने क्या कलेक कर लिया सारे ही जेट यानि सारे ही पूरांग अपने पास इस देख के अंदर अवेलेबल है तब सारे पूरांग के बाद और क्या बच रहा है वन बाई 3 बाई 4 सारे बटे वाले नमबर आ रहे हैं माइनस का हो सकता है 4 by 8 प्लस का हो सकता है 7 by 6 माइनस का 8 by 9 प्लस का एसे सारे नमबर इसमें Z के साथ और भी डाल दिएдо क्या लिख दें परिमे संख्या हैं अब परिमे संख्याओं को इंग्लिस में क्या बोलते हैं रेस्टनल नंबर्स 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 लेकिन इनको आर से डिनोट नहीं करते हैं किससे किस से denote करते हैं, इसको denote करते हैं, Q से, कैसा वाला Q, कैपिटल Q, किस से denote करेंगे हम इसको, कैपिटल Q से denote करेंगे, अब ऐसा Q इसको कैपिटल Q से denote क्यों किया, तो इस नमबर को ज्यान से देखिए, कोई भी नमबर देख लिए, इसमें ज्यान से देखना एक नमबर को, माल य या मैंने पास कोई number है 7 by 6 इसमें से इस वाले को उठा दिया minus plus कोई बात नहीं इसको ध्यान से देखो तो क्या होता है अपोर में जो भी number होता है वो क्या होता है उपर आले number को divide कर रहा होता है जब कुसी number को किसी number से divide करेंगे तो अपने पास जो result आता है उसको क्या बोलतें इंचिस में quotient बोलते है इंचिसमें क्या बोलते है उसको quotient इसपहलं होती है वो स्फतार होती है Q से किससे इसको कि से डिनोड किया क्यिपिटल Q से अब परपे संख्या में एक और चित ध्यान रखना है इस रूप में हैं, P by कू के रूप में हैं, और ये P और Q angले क्या होंगे? पी और पी दोनों ही पूरणांग होंगे ना, और जो वो कभी 0 नहीं होगा, 0 नहीं होगा, तो हम पड़ने वाले सारे ही संख्याओं की परिबास हैं, और केसी परिवासा हैं सारे देखते हैं क्या है प्राकत संख्या है प्राकत संख्या होगी परिवासा क्या होगी एक से लेके अनन्त की सारी संख्या हैं क्या करे लाएंगी प्राकत संख्या हैं क्या करे लाएंगी किस से प्रदसित करेंगे capital N से प्रदसित करेंगे next संख्या है पूर्ण संख्या है पूर्ण संख्या है क्या होती है जब प्राकत संख्या हों में हम 0 को सम्मिलित कर देते हैं तो हमें प्राकत होती है पूर्ण संख्या है इनको हम किस से डिनोड करेंगे capital W से next है पूर्ण पूर्णांग क्या होंगे जब हम पूर्ण संख्या हों में रियनात्मक नंबर को सम्मिलित करेंगे तो हमें मिलेंगे पूर्णांग को किस से प्रतसित करेंगे क्या तो आई से या फिर जेड से अब परिमे संख्या है परिमे संख्या क्या होती है जब किसी संख्या आर को हम परिमे संख्या कहेंगे, कब कहेंगे, जब वो संख्या P by Q के रूप में हो, तथा P by Q दोनों ही क्या होंगे, पूर्णांग होंगे, क्या होंगे, पूर्णांग होंगे, और Q क्या होगा, कभी 0 नहीं होगा, किस-किस फोर्म में होंगी, P by Q के फोर्म में होंगी परिमे संख् और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद जय हिन जय बारत